इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Kickass BCAA plus 700 mg powder में 7000 मिलीग्राम BCAA है, जो ल्यूसीन, आइसोल्यूसीन, वैलिन के 2.1.1 के सही अनुपात में है। गहन वर्कआउट के कारण मांसपेशियों के नुकसान को रोकने के लिए इसमें प्राकृतिक इलेक्ट्रोलाइट्स भी होते हैं। यह विटामिन K2 और B6 के साथ साथ अमीनो मिश्रण यानी कि L-सिट्रुलिन, टॉरिन और L-ग्लूटामाइन से समृद्ध है। यह मांसपेशियों की मरम्मत के साथ साथ उन्हें हासिल करने का एक अच्छा तरीका है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। 1. ये ल्यूसीन, आइसोल्यूसीन, वैलिन के 2, 1, 1 के अनुपात में 7000 मिलीग्राम माइक्रोनाइज्ड BCAA प्रदान करता है। 2. यह इंट्रा और वर्कआउट के बाद की रिकवरी का समर्थन करता है और मजबूत और बेहतर मांसपेशियों के निर्माण में सहायता करता है। 3. BCAA अनुपूरण विलंबित शुरुआत मांसपेशियों में दर्द यानी कि DOMS और मांसपेशियों की थकान को कम करता है। 4. ये दुबली मांसपेशियों के विकास में मदद करता है और व्यायाम प्रदर्शन को बढ़ाता है। 5. नारियल पानी से प्राप्त 1250 मिलीग्राम इलेक्ट्रोलाइट मिश्रण सेलुलर पुनर्जलीकरण दर को बढ़ाता है। 6. ब्रांच चेन अमीनो एसिड यानी कि BCAA शारीरिक व्यायाम के बाद प्रोटीन संश्लेषण में शामिल प्रमुख एंजाइमों को सक्रिय करके प्रोटीन संश्लेषण को बढ़ावा देता है। 7. विटामिन B6 amino acid चयापचय में सुधार करता है, ग्लाइकोजन के टूटने में मदद करता है, सेलुलर प्रतिक्रिया में सुधार करता है और प्रतिरक्षा को भी बढ़ाता है। 8. विटामिन K2 मांसपेशियों की थकान को कम करता है और हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार करता है। 9. L-सिट्रुलिन और टॉरिन ऊर्जा और सहनशक्ति का समर्थन करते हैं। 10. GMP, HACCP और ISO के गुणवत्ता मानकों के तहत निर्मित।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।